हेलो गाइस, एक बार फिर मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। वाणिज्य वाले थोड़ा ध्यान देंगे, जिसका आगे एग्जाम है लेक्चरर का, व्याख्याता का, ठीक है, वो लोग जो है ध्यान देते चलेंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं। एग्जाम से पहले आप ज़रूर इस वीडियो को देखकर जाइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक होने पर जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक दें, ताकि जो है इस वीडियो को जो है कंटिन्यू किया जा सके। बहुत लोगों के रिक्वेस्ट से जो है मैं इस वीडियो को लाया हूँ, ठीक है। और ये जो है commerce वाले लोग के लिए है, ठीक है। commerce वाले लोग जो है इसको ज़रूर देखेंगे, जिन्होंने अप्लाई किया है commerce बैकग्राउंड से, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने लिए हैं, तो ज़्यादा लेट ना करते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि इस वीडियो को कंटिन्यू किया जा सके, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, है ना, 500 प्लस लाइक आने चाहिए, ठीक है, तभी इस वीडियो को जो है कंटिन्यू किया जाएगा। और एक बार एग्ज़ाम से पहले आपको जो है एक लाइव क्लास लेकर जो है हम लोग क्या करेंगे, एक आपको बेस तैयार करके दे देंगे, उसके बाद आप एग्ज़ाम में बैठेंगे, ठीक है। तो पहला प्रश्न की बात करें, मूल्य ह्रास का लेखा होता है। आपको बताना है कि मूल्य ह्रास का जो है लेखा है वो कहाँ किया जाता है, क्या व्यापार खाते में, लाभ हानि खाते में, खाता बही में या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है, ठीक है, बेसिक क्वेश्चन है। तो मूल्य ह्रास का जो लेखा होता है वो होता है आपका लाभ हानि खाता में, ठीक है। मूल्य ह्रास आपको मालूम होगा, ज़्यादा डिटेल से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अभी फ़िलहाल समय नहीं है इसलिए मैं नहीं बता पा रहा हूँ, लेकिन मूल्य ह्रास जो है आपका लेखा जो किया जाता है वो लाभ हानि खाते में किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला देखेंगे प्रश्न नंबर दो, देखिए अशुद्धियों का संशोधन किया जाता है। तो अशुद्धियों का जो है संशोधन कहाँ किया जाता है? ऑप्शन ए में दिया है खाता बही में, मुख्य जर्नल में, तलपट में या आपका इनमें से कोई नहीं। तो अशुद्धियों का जो संशोधन किया जाता है वो किया जाता है ऑप्शन नंबर बी मुख्य जर्नल में, ठीक है। अशुद्धि, जितने भी अशुद्धि होंगे, है ना, साल भर का जो भी अशुद्धि अशुद्धि निकलेंगे उसका संशोधन जो है मुख्य जर्नल में किया जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला देखेंगे प्रश्न नंबर तीन, व्यवसाय का स्वामी के द्वारा, जो व्यवसाय के जो स्वामी है उसके द्वारा निजी प्रयोग के लिए व्यवसाय से रकम निकालना कहलाता है, ठीक है। अब उसको किसी निजी प्रयोग करना है, ठीक है, तो उसको रकम निकालना है, ठीक है, तो उसको हम क्या कहेंगे? ऑप्शन ए में दिया है पूंजी, देनदार, क्रय या आहरण।
ठीक है, तो निजी प्रयोग के लिए व्यवसाय का जो है स्वामी है वो रकम निकालना, ये कहलाता है आपका आहरण। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करेंगे। ठीक है, अगला देखेंगे प्रश्न नंबर चार देखिए, स्थायी संपत्ति नहीं है। देखिए क्या बोला है, स्थायी संपत्ति नहीं है पूछा है, भूमि, फर्नीचर, बैंक शेष या इनमें से सभी। तो स्थायी संपत्ति तो आपका भूमि है, फर्नीचर भी है, लेकिन जो है बैंक से जो है स्थायी संपत्ति नहीं है। बैंक से जो है आपका एक चल संपत्ति है। ठीक है, कौन सी संपत्ति है? चल संपत्ति। अगला देखेंगे प्रश्न नंबर पाँच देखिए, ऐसा खाता जिसे सदैव क्रेडिट रखा जाता है। ठीक है, ऐसा खाता जिसे सदैव क्रेडिट रखा जाता है। ऑप्शन ए में दिया है वेतन, मजदूरी, विक्रय या आपका किराया। तो विक्रय को जो है हमेशा जो है सदैव जो है क्या किया जाता है, क्रेडिट में रखा जाता है। डेबिट और क्रेडिट जानते होंगे आप लोग, जितने समस्त खर्चे हैं वो सब डेबिट में जाएंगे और जितने जो है आपका आय है उसको जो है हम क्या रखेंगे, क्रेडिट में रखते हैं, नॉर्मल वर्ड में। ठीक है, अगला देखेंगे प्रश्न नंबर छः देखिए, उद्धृत खाता की प्रकृति है। बड़ा अजीब क्वेश्चन है ये। प्रश्न नंबर छः देखिए, उद्धृत खाता का प्रकृति होती है, किस प्रकृति की होती है? स्थायी, अस्थायी, अवास्तविक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो प्रकृति होती है उद्धृत खाता का वो होता है आपका अस्थायी खाता। ठीक है, उसके बाद अगला देखेंगे प्रश्न नंबर सात देखिए, पूंजी पर ब्याज का लेखा होता है। ठीक है, तो पूंजी पर ब्याज का जो लेखा होता है वो किस में होता है? क्या व्यापार खाते में, लाभ हानि खाते में, जर्नल में या इनमें से कोई नहीं। तो पूंजी पर ब्याज का जो लेखा होता है वो होता है ऑप्शन नंबर ए, व्यापार खाता में। ठीक है, व्यापार खाते में जो है पूंजी पर ब्याज का लेखा होता है। ठीक है, कंफर्म है। अगला देखेंगे प्रश्न नंबर आठ, अर्जित आय का संबंध होता है। तो अर्जित आय का जो संबंध होता है वो होता है आपका चालू वर्ष से। ठीक है, जितने भी अर्जित आय हैं उनका जो संबंध होगा वो चालू वर्ष से होगा। ठीक है, अगला देखेंगे प्रश्न नंबर नौ देखिए, क्रेडिट नोट कौन बनाता है? ठीक है, क्या क्रेता, विक्रेता, रोकड़िया, इनमें से कोई नहीं। तो क्रेडिट नोट जो बनाता है वो बनाता है आपका विक्रेता। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिएगा ये जो है लेखापाल वाले लोग के लिए भी इम्पोर्टेंट है ना, जो लेखापाल की तैयारी कर रहे हैं, अकाउंटेंट की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी ये जो है वीडियो मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगला देखेंगे प्रश्न नंबर दस देखिए, खाता बही में सर्वप्रथम कौन सा है ना, ये कौन सा खाता खोला जाता है? तो खाता बही में सर्वप्रथम कौन सा खाता खोला जाता है? व्यक्तिगत खाता, वास्तविक खाता, अवास्तविक खाता या इनमें से सभी। तो इसका जो आंसर होगा, खाता बही में सर्वप्रथम खाता खोला जाता है व्यक्तिगत खाता। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे प्रश्न नंबर ग्यारह देखिए, न्यायालय में साक्ष्य के रूप में मान्य है। ठीक है, यदि किसी प्रकार का यदि केस वेस हो चल हो, हो जाए है ना, या हमको साक्ष्य के रूप में दिखाना है, एविडेंस के रूप में दिखाना है हम हमको न्यायालय में, तो हम जो है किसको हम साक्ष्य के रूप में मान्य करता है, ठीक है, कानून। तो जर्नल को, खाता बही को, तलपट को या इनमें से कोई नहीं। तो बेसिक क्वेश्चन है यार, यहाँ ऐसे दिख रहा है, खाता बही को जो है न्यायालय में साक्ष्य के रूप में मान्यता प्राप्त है। ठीक है, कभी भी हम कुछ हो जाए तो यदि किसी लेन देन में यदि किसी प्रकार का यदि कोई वाद विवाद चल रहा हो न्यायालय में, ठीक है, तो हमको एविडेंस दिखाना है, एविडेंस मतलब साक्ष्य हमको दिखाना है, पेश करना है, तो खाता बही, ठीक है, खाता बही को हम दिखाएंगे कि देखो भाई ये हमारा साक्ष्य है, ठीक है, ऐसा ऐसा सब बात है, तो ये जो है आप दिखाएंगे तो ये जो है खाता बही को जो है आप पेश कर सकते हैं, कहाँ, न्यायालय में। तो वो जो है एविडेंस के रूप में काम आता है, ठीक है, साक्ष्य के रूप में काम आता है। अरे बहुत लंबा है, है ना, अभी फ़िलहाल इतना जानिए कि न्यायालय में एविडेंस मैंने साक्ष्य के रूप में जो है मान्य है, तो ये आपका खाता बही को मान्य कर सकते हैं, ना कि जर्नल को, तलपट को, कोई नहीं, खाता बही, ओनली खाता बही को। ठीक है, अगला देखेंगे प्रश्न नंबर बारह देखिए, व्यक्तिगत खाते का डेबिट शेष कहलाता है। जो व्यक्तिगत खाते का जो डेबिट शेष है वो क्या कहलाता है? तो लेनदार, देनदार, विक्रेता या इनमें से कोई नहीं। तो व्यक्तिगत खाते का डेबिट शेष कहलाता है देनदार। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला देखेंगे प्रश्न नंबर तेरह देखिए, खर्चा व आय खाता बंद करते समय लिखा जाता है, क्या लिखा जाता है? लाभ हानि खाता, शेष खाता, व्यापार खाता या इनमें से कोई नहीं। तो यदि हम खर आय और खर्चा, जितने भी आय होंगे और खर्चे होंगे उसको बंद करते समय क्या लिखा जाता है, ठीक है, तो ये लिखा जाता है आपका लाभ हानि खाते में लिखा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला देखेंगे प्रश्न नंबर चौदह देखिए, आदत्त व्यय का संबंध है चालू वर्ष से, आगामी वर्ष से, गत वर्ष से या इनमें से कोई नहीं। तो आदत्त व्यय का संबंध है आपका चालू वर्ष से, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और इस वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, ठीक है। मैंने टारगेट लिया 500 लाइक का, 500 प्लस लाइक मिलने चाहिए तब इसको जो है कंटिन्यू किया जाएगा अगर, है ना, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करेंगे। अगला वीडियो, अगला देखिए, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर पंद्रह, माल का दान में देना कहलाता है, है ना। एक व्यापारी है, यदि वो माल को दान में दे देता है तो क्या कहलाएगा? खर्च, लाभ, हानि या इनमें से कोई नहीं। तो वो ये जो कहलाएगा वो कहलाएगा आपका खर्च कहलाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यही प्रश्न थे मोस्ट इम्पॉर्टेंट, है ना। आप आगामी एग्जाम जो देंगे अभी, है ना, वाणिज्य से संबंधित वाले देख लीजिएगा, ठीक है। जितने भी इम्पोर्टेंट प्रश्न थे मैंने करा दिया। और यदि मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आप बने रहिए। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।